Daily current news में इस वक्त की खबर है, पूर्व सोवियत नेता Mikhail Gorbachev का निधन। तत्कालीन सोवियत संघ राष्ट्रपति Mikhail Gorbachev का 30 अगस्त 2022 को मॉस्को में लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया। वह इक्यानवे वर्ष के थे। Gorbachev ने शीत युद्ध को समाप्त करने में केंद्रीय भूमिका निभाई थी। इनका जन्म 2 मार्च 1931 को रूस के दक्षिणी स्टावरोपोल क्षेत्र में एक किसान परिवार में हुआ था। Gorbachev द्वितीय विश्व युद्ध की कठिनाइयों और जोसेफ स्टालिन के शासन के साथ बड़े हुए। वह 1946 में कोम्सोमोल यानी यंग कम्युनिस्ट लीग में शामिल हुए। उन्नीस सौ बावन में उन्होंने मॉस्को स्टेट यूनिवर्सिटी में लॉ स्कूल में दाखिला लिया और कम्युनिस्ट पार्टी के सदस्य बन गए। वह 1970 में क्षेत्रीय पार्टी समिति के पहले सचिव बने। 1970 में इन्हें सोवियत संघ की कम्युनिस्ट पार्टी की केंद्रीय समिति का सदस्य नामित किया गया। 1978 में ये कृषि पार्टी के सचिव नियुक्त किए गए। वह 1980 में पोलित ब्यूरो के पूर्ण सदस्य बने। उन्होंने उन्नीस सौ पिचासी में दुनिया के सबसे बड़े राज्य और दूसरी महाशक्ति को संभाला जब वे कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव चुने गए। दिसंबर उन्नीस सौ सतासी में उन्होंने इंटरमीडिएट रेंज न्यूक्लियर टिप्ड मिसाइलों के सभी मौजूदा स्टॉक को नष्ट करने के लिए अमेरिकी राष्ट्रपति के साथ एक समझौता हस्ताक्षरित किया। Gorbachev उन्नीस सौ नवासी और 1990 के अंत की घटनाओं की श्रृंखला में बेहद महत्वपूर्ण व्यक्ति रहे। 1990 में Gorbachev सोवियत संघ के पहले और अंतिम राष्ट्रपति चुने गए। उन्होंने यूरोप के राजनीतिक ताने बाने को बदल दिया और शीत युद्ध के अंत की शुरुआत को चिन्हित किया। 1990 में अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में उनकी उल्लेखनीय उपलब्धियों के लिए इन्हें शांति के नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्होंने उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे तक सोवियत संघ के राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया। 25 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को इन्होंने सोवियत संघ के राष्ट्रपति पद से इस्तीफा दे दिया। 2006 में उन्होंने अलेक्सांद्र लेबेदेव के साथ मिलकर स्वतंत्र समाचार पत्र नोवाया गजेटा में लगभग आधी हिस्सेदारी खरीदी। उन्होंने यूक्रेन संकट के दौरान क्रीमिया विलय का समर्थन किया था।